Hello everyone, welcome to Enlighten Brains. Guys, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Ignou की Fee refund पॉलिसी के बारे में। हो सकता है कि आपने Ignou में Admission ली हो और अब आप अपनी फ़ी को वापस चाहते हो या फिर अपनी Admission को ही कैंसिल करवाना चाहते हो, तो वो आप कैसे कर सकते हैं, किन किन ग्राउंड्स पर ये चीज़ पॉसिबल है और क्या इसका प्रोसीजर होता है, ये सब मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाली हूँ। सबसे पहले आप ये नोटिफिकेशन देख लीजिए। ये जो नोटिफिकेशन आया है ये 2023 सेशन के स्टूडेंट्स के लिए आया है, जिसमें जो Fee refund की पॉलिसी है उसको मॉडिफाई किया गया है, क्या-क्या चेंजेस हुए हैं ये सब हम आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं। सबसे पहले हम देखेंगे ग्राउंड्स फॉर रिफंड को कि किन-किन ग्राउंड्स पर आप अपनी फ़ी को वापस मांग सकते हैं और उसमें क्या-क्या कहा गया है कि कैसे कैसे आपको जो फ़ी है वो वापस की जाएगी। ओवरऑल देखें तो सिर्फ पाँच रीज़न होते हैं जिन पर स्टूडेंट्स अपनी फ़ी का रिफंड मांगते हैं। सो इन पांचों रीज़न्स को Ignou ने कवर किया है। सबसे पहले क्या रीज़न होता है स्टूडेंट का, कई बार स्टूडेंट से डबल या फिर मल्टीपल पेमेंट हो जाती है सेम प्रोग्राम की। मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए आपने किसी बैचलर डिग्री के प्रोग्राम में Admission लेनी थी, बट आपसे उसकी पेमेंट डबल या फिर मल्टीपल टाइम हो गई है। सो उस केस में क्या है गाइस कि Ignou आपकी एक पेमेंट को रख लेगी और बाकी की जो आपसे एक्स्ट्रा फी पे हो गई है उसको आपको रिफंड कर दिया जाएगा with registration fee. Second point क्या होता है कि payments by the student for more than one non permissible program in the same session. अब सेम सेशन की बात आप ध्यान से सुनिए। Ignou की तरफ से डबल डिग्री अलाउड है, आप चाहें तो डबल डिग्री कर सकते हैं Ignou में, फिर चाहे वो कोई बैचलर डिग्री हो कोई मास्टर डिग्री हो। बट स्टूडेंट्स क्या करते हैं, वो रूल्स को प्रॉपरली रीड नहीं करते हैं। मैंने रूल्स के ऊपर भी वीडियो बनाई थी, आप चाहें तो इस वीडियो को देख सकते हैं कि Ignou में डबल डिग्री करने के क्या-क्या रूल्स हैं। अब एक इंपॉर्टेंट रूल इसमें ये है कि अगर आप एक प्रोग्राम में जनवरी सेशन में Admission लेते हैं तो दूसरी डिग्री के लिए आप सिर्फ और सिर्फ जुलाई सेशन में अप्लाई कर सकते हैं। बट बहुत सारे स्टूडेंट्स को इस बात का पता नहीं होता है, तो वो सेम सेशन में ही डबल डिग्री के लिए अप्लाई कर देते हैं, बट उनकी ये डिग्री जो है वो परमिसिबल नहीं है Ignou की तरफ से। सो अगर आपसे भी ये मिस्टेक हो गई है तो आप भी किसी एक प्रोग्राम की फ़ी को वापस ले सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। थर्ड पॉइंट आता है rejection cancellation of admission form by the university due to non fulfilment of minimum eligibility criteria. मान लीजिए आपने Ignou में Admission के लिए अप्लाई कर दिया, आपने फ़ी को भी पे कर दिया, बट university को पता चलता है कि आप उस कोर्स के लिए एलिजिबल ही नहीं हैं, तो डेफिनेटली वो खुद से ही आपकी जो Admission है उसको कैंसिल कर देगी।
अगर आपके साथ भी यही हुआ है कि university ने किसी भी रीज़न की वजह से आपकी Admission को कैंसिल कर दिया है तो आपके सारे प्रोग्राम की फ़ी जो है उसको रिफ़ंड कर दिया जाएगा after deduction of registration fee. Registration fee आपको वापस नहीं आएगी, बट जो आपने फुल प्रोग्राम की फ़ी को पे किया होगा वो आपको वापस आ जाएगी। अब इसमें भी क्या होता है, कई बार तो हो सकता है कि आप एलिजिबल नहीं थे, कई बार क्या होता है कि स्टूडेंट एलिजिबल तो होता है बट उसने जो अपना फॉर्म फिल किया था उसमें कुछ मिस्टेक्स हैं। सो इन रीजंस की वजह से भी आपकी Admission कैंसिल हो सकती है। अपने फॉर्म को हमेशा अच्छे से फिल किया कीजिए जब भी आप Admission के लिए अप्लाई करते हैं। फोर्थ केस क्या हो सकता है कि university खुद से ही किसी प्रोग्राम को विड्रॉ कर ले, जैसे B Ed in special education है। सो ये जो कोर्स था ये पहले Ignou करवाती थी बट उसको बाद में उन्होंने विड्रॉ कर लिया। सो ऐसे ही अगर किसी भी कोर्स को university खुद से विड्रॉ कर लेती है तो उस केस में भी आपकी जो फ़ी है फुल प्रोग्राम की उसको रिफ़ंड कर दिया जाएगा इंक्लूडिंग द रजिस्ट्रेशन फ़ी। आपकी रजिस्ट्रेशन फ़ी को भी वापस कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर फिफ्थ पॉइंट आता है जो कि है मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट। अगर आप खुद से ही अपनी Admission को कैंसिल करना चाहते हैं, In case where the student does not want to continue with the program and seek cancellation of application and refund of program fee, आप खुद ही अपनी Admission को कैंसिल करना चाहते हैं तो यहाँ पर हमारे पास टू पॉइंट्स आते हैं। एक तो क्या होता है कि आपने अभी Admission के लिए अप्लाई किया है बट आपकी जो Admission है वो कंफर्म नहीं हुई थी, सो उस केस में आपके पूरे प्रोग्राम की फ़ी को बिना किसी प्रॉब्लम के रिफ़ंड कर दिया जाएगा बट रजिस्ट्रेशन फ़ी को रिफ़ंड नहीं किया जाएगा। सेकंड पॉइंट क्या होता है कि आपने Admission के लिए अप्लाई किया और आपकी Admission कंफर्म हो चुकी है, सो उसमें अगर तो आपकी Admission अभी पंद्रह दिन पहले ही कंफर्म हुई है तो आपको Fee refund कर दी जाएगी बट उसमें से फाइव हंड्रेड रुपीज़ को डिडक्ट कर लिया जाएगा आपके पूरे प्रोग्राम की फ़ी में से, और जो रजिस्ट्रेशन फ़ी है वो रिफ़ंड नहीं की जाएगी। मोस्टली जो रजिस्ट्रेशन फ़ी होती है वो आपकी थ्री हंड्रेड रुपीज़ होती है मोस्ट ऑफ द प्रोग्राम्स की, किसी किसी प्रोग्राम की ज़्यादा भी हो सकती है। एंड सेकंड पॉइंट यहाँ पर दिया गया है कि अगर आपने अपनी Admission को कैंसिल कर दिया है within ninety days after the confirmation, आपकी Admission कंफर्म हुई थी और उसके नाइन्टी डेज़ के अंदर ही आपने उसको कैंसिल कर दिया है तो आपको थाउजेंड रुपीज़ आपकी फ़ी में से डिडक्ट करके बाकी के जो पैसे हैं वो वापस कर दिए जाएंगे और रजिस्ट्रेशन फ़ी आपको रिफ़ंड नहीं की जाएगी।
थर्ड पॉइंट आता है beyond 90 days after confirmation of admission. अब मान लीजिए 90 डेज़ के बाद आप Ignou से कहते हैं कि हमें हमारी Admission को कैंसिल करना है, तो उस केस में आपको कोई भी रिफ़ंड नहीं दिया जाएगा Ignou की तरफ से। सो, ये तो हुई हमारी रिफ़ंड वाली बात कि किन किन केसेस में आपको Fee refund की जाएगी। अब ये रिफ़ंड कैसे की जाएगी, कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं कि हमारी जो फ़ी है उसको रिफ़ंड कर दीजिए या फिर हमारी Admission को कैंसिल कर दीजिए, ये आप कैसे कर सकते हैं। इसमें ना आप फोर्थ पॉइंट को देखें, हम जो पहले के तीन पॉइंट हैं उनको अभी स्किप कर रहे हैं। फोर्थ पॉइंट को देखिए, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एक ईमेल लिखनी पड़ेगी अपने रीजनल डायरेक्टर को और आपको उनको बताना पड़ेगा कि आप अपनी फ़ी का रिफ़ंड चाहते हैं। अब आपकी जो ईमेल होगी उसमें आपकी सारी की सारी डिटेल्स होगी। अगर तो आप Admission के कंफर्म होने के पहले ईमेल कर रहे हैं तो आप अपना कंट्रोल नंबर ज़रूर मेंशन करेंगे, और अगर आप अपनी Admission के कंफर्म होने के बाद अपनी फ़ी का रिफ़ंड चाहते हैं, अपनी Admission को कैंसिल करना चाहते हैं, तो उसमें आपका आइडेंटिटी कार्ड ज़रूर लगेगा एज अ प्रूफ। और आप ईमेल में प्रॉपरली बताएंगे कि किस दिन आपने Admission के लिए अप्लाई किया था, किस दिन आपकी Admission कंफर्म हुई और आप किस रीज़न की वजह से अपनी Admission को कैंसिल करना चाहते हैं और रिफ़ंड चाहते हैं। सो जो भी आपकी प्रॉब्लम होगी आप उसको अच्छे से बता दीजिएगा अपने रीजनल डायरेक्टर को ईमेल करके। जो Admission कैंसिल करने का प्रोसेस होता है वो रीजनल सेंटर से ही होता है। आप घर पर बैठकर खुद से Admission को कैंसिल नहीं कर सकते हैं, आपको अपने रीजनल डायरेक्टर को बताना पड़ेगा, वो ही आपकी Admission को कैंसिल करवाएंगे। और जो आपकी फ़ी है उसके बारे में हमें पॉइंट नंबर थ्री में बताया गया है कि जिस भी डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग अकाउंट से आपने अपनी फ़ी को पे किया था उसी अकाउंट में आपकी फ़ी को वापस रिफ़ंड कर दिया जाएगा। और हो सकता है कि कुछ स्टूडेंट का वो अकाउंट वर्क ना कर रहा हो, तो उस केस में आपको एन ई एफ टी के थ्रू आपकी पेमेंट को वापस कर दिया जाएगा। एंड ये जो गाइडलाइंस हैं ये जनवरी 2023 सेशन से अप्लाई हो चुकी हैं, इफ़ेक्ट में आ चुकी हैं। अब अगर आप अपनी फ़ी को रिफ़ंड करवाना चाहते हैं तो आप आसानी से करवा सकते हैं। I hope इस वीडियो से आपकी हेल्प हुई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.